कि देखिए जितना हो सके लोन के जंजाल से बचना चाहिए, लोन लेने से बचे, बट फिर भी कई बार ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि हमें लोन लेने की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आपको लोन लेना है, मार्केट में काफ़ी सारी ऐप अवेलेबल हैं, तो लोन लेने से पहले उन ऐप के बारे में देख लीजिए, समझ लीजिए कि कहीं ये फेक ऐप तो नहीं है, कहीं भारत सरकार की तरफ से बैन तो नहीं कर रखा इस ऐप को, है ना। दूसरा आरबीआई रजिस्टर्ड या फिर नहीं है, ये सारी चीज़ें आपको देखकर जो है फिर लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए, जिस भी प्लेटफॉर्म से, जिस भी ऐप से आप लोन ले रहे हो तो। और मैं भी कोशिश करता हूं कि आपको जिस भी ऐप के बारे में बताऊं, जिस भी ऐप का हम रिव्यू करें, उससे पहले वो जो है आरबीआई रजिस्टर्ड है या फिर नहीं है, या फिर और इसके साथ साथ बैन तो नहीं है, गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है या फिर नहीं है, उसके रिव्यू भी मैं रीड करता हूँ, उसके बाद ही जो वीडियो लेके आता हूँ। तो अगर आपको लोन लेना है अपने मोबाइल से तो आप अप्लाई कर सकते हो। आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी loan app के बारे में बताने जा रहा हूँ, तो वीडियो पूरी देखना, अच्छी तरह से समझना। वीडियो पसंद आए हर बार की तरह लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं technologyup. अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपको जो है मेरे मोबाइल की स्क्रीन दिख रही होगी। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पेसेंस personal loan app के बारे में। यहाँ पर डाउनलोड देखिए, 10 मिलियन प्लस डाउनलोड है, 14 एमबी की ऐप है। और यहाँ पर रिव्यू की बात करें, रेटिंग की बात करें तो 3.3 की रेटिंग है। गूगल प्ले स्टोर पर यह ऐप अवेलेबल है। अब इस ऐप के माध्यम से आप पाँच हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख तक का लोन ले सकते हो। क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको पे करने पड़ेंगे देखिए यहाँ पर बताया है। आप पर्सनल लोन जो है इंडिया में आप पाँच हज़ार से लेकर पाँच लाख तक का लोन ले सकते हो। टेन मिलियन जो है हैप्पी कस्टमर हैं, एक मिलियन में दस लाख लोग होते हैं, तो टेन मिलियन कितना हो गया, एक करोड़ हो गया। इसके साथ साथ एपीआर की बात करें तो 16 परसेंट टू 36 परसेंट और 500 से ज़्यादा सिटी में जो ये अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं। इस ऐप के माध्यम से आप जो सिंपल प्रोसेस करना है और दो मिनट में जो है जो है प्रोसेस करने में दो मिनट लगते हैं। उसके बाद जैसे आपकी एप्लीकेशन अप्रूव हो जाती है तो आपके बैंक अकाउंट में सीधा पैसा आ जाता है। और यहाँ पर जो अपने हिसाब से ईएमआई बनवा सकते हो। और यहाँ पर देखिए बता भी रखा है कि इनके जो लीडिंग पार्टनर हैं वो यहाँ पर है और ये जो पार्टनर है इनके सारे जो है एन बी एफ सी जो है रजिस्टर्ड है। एन बी एफ सी जो बैंक रहते हैं वो पूरी तरह से जो उनको बैंक का दर्जा नहीं दिया जाता, उनको दर्जा नहीं मिलता, वो जो है ओनली फाइनेंस बैंक रहते हैं जो कि लोन देते हैं, ऋण देते हैं, उनको एन बी एफ सी बोलते हैं। ठीक है, अब चलिए नीचे की तरफ आते हैं। यहाँ पर देख सकते हो इनकी लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब ये जो है ऐप पेसेंस, ये किस तरह के लोन प्रोवाइड करती है, तो यहाँ पर देखिए पर्सनल लोन अगर आपको शादी के लिए चाहिए उसके लिए आप लोन ले सकते हो। अगर टू व्हीलर फोर व्हीलर आपको खरीदना है नया यूज के लिए भी आप लोन ले सकते हो, है ना।
कंज्यूमर ड्यूरेबल लोन भी आप ले सकते हो, ट्रेवल कहीं पर जाना है उसके लिए भी लोन ले सकते हो, एजुकेशन के लिए भी लोन ले सकते हो, मेडिकल इमरजेंसी है बीमारी के लिए भी आप लोन ले सकते हो। और यहाँ पर बताया है देखिए एक लाख रुपए का अगर आप लोन लेते हो इस ऐप से तो 24 महीने में आपको पे करना पड़ेगा, यानी कि दो साल में आपको पे करना पड़ेगा। एपीआर होगा 24 परसेंट, इंटरेस्ट रेट यहाँ पर बताया है मंथली इंटरेस्ट रेट होगा तीन परसेंट। बाकी इसमें कम ज़्यादा हो सकता है, जैसे जैसे बीच बीच में आरबीआई जो इसमें बढ़ोतरी करता रहा, आरबीआई रेपो रेट जो है कम ज़्यादा करता रहता है, तो इंटरेस्ट रेट जब आप अप्लाई करेंगे तो उसमें बढ़ोतरी भी हो सकती है, कम भी हो सकता है। प्रोसेसिंग फीस तीन हज़ार रुपये आपको पे करना है, इंटरेस्ट छब्बीस हज़ार आठ सौ इक्यानवे रुपये, ई एम आई बनेगी हर महीने की पाँच हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपये। एक लाख रुपये का लोन लेते हो तो आपको जो है एक लाख बत्तीस हज़ार दो सौ सत्तानवे रुपये आपको पे करना पड़ेगा, जिसमें छब्बीस हज़ार आठ सौ इक्यानवे इक्यानवे रुपये तो इंटरेस्ट हो गया, तीन हज़ार रुपये प्रोसेसिंग फीस हो गई तीन परसेंट। क्लियर। बाकी यहाँ पर बताया कि आप जो कैलकुलेट कर सकते हो अपने हिसाब से, जो भी पर्सनल लोन लेते हो इनका जो है कैलकुलेटर भी अवेलेबल है इनकी ऐप पर। क्लियर। अब यहाँ पर कौन लोग जो है लोन ले सकते हैं, सबसे पहले तो रेजिडेंस जो है इंडिया में होना चाहिए, भारत में रहता हो बंदा वो अप्लाई कर सकता है। उसकी एज जो है 21 साल से 60 साल के बीच में होनी चाहिए। और यहाँ पर बताया कि हम 500 से भी ज़्यादा सिटीज़ में जो है अपनी सर्विस अक्रॉस इंडिया में जो है सर्व करते हैं। तो यहाँ पर पर्सनल लोन एलिजिबिलिटी यहाँ पर बताई है। अब यहाँ पर Pre payment and late payment charge भी बताए हैं कि the personal loan tenure in any things between तीन से साठ मंथ में। अगर पर्सनल लोन लेते हैं ना, तीन महीने से लेकर साठ महीने तक आपको जो है पे करना पड़ेगा। E M I interest are then calculated on the basis of tenure, यानी कि जितना अगर आप साठ महीने का लोन लेते हैं, बारह महीने का लेते हैं, पंद्रह महीने का लेते हैं, उसके हिसाब से आपकी ई एम आई और इंटरेस्ट जो है वो कैलकुलेट होगा। प्री पेमेंट इज अलाउ, अगर आप पहले आप देना चाहते हो तो आप दे सकते हो, but after six E M I payment, अगर आपको समय से पहले जो है लोन क्लोज करवाना है तो छः ई एम आई तो आपको पेमेंट करनी पड़ेगी। छः ई एम आई अगर आपकी चली जाते हैं उसके बाद प्री पेमेंट आप कर सकते हो। उसका चार्ज है जो है चार परसेंट से लेकर अठारह परसेंट G S T on the जो बैलेंस रह जाता है, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल अमाउंट रहता है, उस पर आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा। लेट पेमेंट चार्ज पाँच सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी पाँच सौ नब्बे रुपये हो गया। अगर आप जो ई एम आई फिक्स है उसमें पे नहीं करते हैं तो पाँच सौ नब्बे रुपये लेट फीस भी आपको पे करना पड़ेगा भाई। आप कैसे ले सकते हो इस ऐप के माध्यम से? इस ऐप को इंस्टॉल करना रहेगा, फिर रजिस्टर करना रहेगा, फिर अपने केवाईसी डॉक्यूमेंट अपलोड करने रहेंगे जैसे आधार, पैन, वोटर आईडी, और उसके बाद जो है आपको इनकम प्रूफ, bank statement आपको अपलोड करना रहेगा, अपनी फोटो अपलोड करनी रहती है, सेल्फी, और फिर साइन करना रहता है। और जैसे अमाउंट अप्रूव हो जाती है, एप्लीकेशन अप्रूव हो जाती है, आपके बैंक अकाउंट में पैसा क्रेडिट कर दिया जाता है। तो ये है इनका प्रोसेस। इसमें इन्होंने जो लेट फीस भी बता दी और जो है और इन्होंने बता भी दिया कि अगर समय से पहले करते हो, अपने लोन को क्लोज करवाते हो तो छः महीने ईएमआई कंप्लीट होने के बाद ही आप करवा सकते हो। बाकी इनका जो है यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो कस्टमर केयर नंबर तो यहाँ पर नहीं दे रखा इस ऐप पर, इनकी सपोर्ट ईमेल आईडी दे रखी है, इस पर मेल कर कर आप पूछ सकते हो इनके बारे में।
तो ये है पेशेंस personal loan app. इस ऐप के माध्यम से आप ले सकते हो। और यहाँ पर जो है बताया कि ज़ीरो परसेंट ज़ीरो पेपरलेस है, सबमिट डॉक्यूमेंट ऑनलाइन, कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, यहाँ पर बताया कि no office visit are required, कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है, ऑफिस में विजिट करने की ज़रूरत नहीं है, ऑनलाइन सारा काम होता है। वैसे सारी आजकल की जो ऐप है सारा ऑनलाइन प्रोसेस प्रोवाइड करती है। तो ये एक ऐप है, इसके माध्यम से आप इंटर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। बाकी मैं आपको दो तीन बातें और बता देता हूँ। लोन लेने से पहले दो तीन प्लेटफॉर्म के माध्यम से कंपेयर कीजिए कि कहीं ज़्यादा कौन, जहाँ पर भी आपको कम इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है वहाँ से लोन लीजिए। और फिर वही है, ऐप देखिए कहीं बैन तो नहीं है, फेक ऐप तो नहीं है। इसके साथ साथ जो है लोग उस ऐप के बारे में, उस प्लेटफॉर्म के बारे में क्या कह रहे हैं, है ना, वो आपको देखना चाहिए, रिसर्च करना चाहिए। गूगल पर उनके फीडबैक देखिए, यूट्यूब पर वीडियो देखिए। और यहाँ पर एक बात और बता दूं मैं आपको कि अगर आप ऑनलाइन लोन के लिए अप्लाई नहीं कर रहे हो या फिर ऑफलाइन अप्लाई कर रहे हो, कहीं पर बैंक में जाकर जो आप अप्लाई कर रहे हो, तो ऑफलाइन जो फॉर्म भरते हैं लोन के लिए, तो जो फॉर्म आप भर रहे हो, जहाँ पर आप साइन कर रहे हो, तो वो भी आप एक बार अच्छी तरह से पढ़ लीजिए, समझ लीजिए। और अगर आपको समझ में नहीं आता तो उनसे आप बात कीजिए, उनके कस्टमर केयर पर कॉल कीजिए, अच्छी तरह से सोच समझ कर ही जो है लोन के लिए अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। तो ये बातें आपको ज़रूर ध्यान देनी है। और आगे भी अगर इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आगे भी हम आपको जो है इस तरह के ऐप रिव्यू की वीडियो लेके आते रहेंगे, जिससे कि आपको कुछ ना कुछ जानकारी मिले, उस वीडियो से आप कुछ ना कुछ सीख सको, वो वीडियो आपके कुछ काम आए। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अगर आपके मन में कुछ डाउट रह गया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आपको जो भी कमेंट रहे उसका आंसर देने की। मिलते जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर।